हेलो क्रिटर्स आज मैं आपके लिए आई इस विल्लो के सिये के बैट्स लेके हैं दोस्तों यह वह बैट्स है पहले तो आप इसकी ग्रेंज देख लीजिए अब बहुत सारी नेरो ग्रेंज आ रही है इसके अंदर कि दस ग्यारक ग्रेंज है दोस्तों नेरो ग्रेंज के बैट है यह इस पुर्टी एमम का दोस्तों यह बैट है कि नीचे डॉटेट वाली टो गार्ड भी लगी हुई है और यहां से में टो से बैट को काफी मोटा रखा है जिससे की टो जल्दी से खराब ना हो कि सिंगापूरी कैन हैंड लगा हुआ है और इस पर जो ग्रिप लगी है दोस्तों से डायमेंड ग्रिप बोलते हैं थोड़ी थोड़ी दानेदार ग्रिप होती है कि यह देखिए दोस्तों से की बैक साइड भी अच्छी ग्रेंस आ रहें यह देखिए आप अच्छी के करेंस बैट है यहa कि यह देख सकते हैं आप इसमें कित्ते सारे ग्रेंस आ रही है बल्ले में और अभी मैं आपको इसका दूसरा पीस दिखाता हूँ वही सेम सिंगापूरी कैन हैंडल लगा हुआ है डायमंड की गिरिप लेगी हुई है यह देखिए दोस्तो इसे भी हमने 40 mm ही रखा है और इसकी भी आप ग्रेंस देख सकते हैं किती ज़्यादा ग्रेंस है इस बनले में बहुत ज़्यादा ग्रेंस के दोनों बैट्स है यह नीचे इसकी डाटेड वाली टोगाड लगी हुई है इसका प्रोफाइल देख सकते हैं आप है कि है कि हैंडल दोस्तो इसका ना ज्यादा मोटा है ना जब ज़्यादा पतला है हमने नौर्मली हैंडल लखा है गोल हैंडल लेंस के अब और दोनों बैट्बेंगे हम पींक्ट करते हुए तो कर है हुआ है हुआ है और वे इसे बाइया बड़ा है तो दोस्तों अभी आपने दोनों बल्लों के स्टॉक भी देख लिए काफी अच्छे बल्ले हैं यह देखें आप दोनों बैटों में बहुत अच्छी ग्रेस है 40 mm बैट है दोस्तों यह सिंगापूर यह चैन है और पकड़दने काफी अच्छे है और दोनों का फ्लैक्सिबल हैंडल लगा हुआ है और दोस्तों यह देखें जो बल्ले है न यहां से गहरे नहीं है यह दोनों बैट भरे हुए है जिससे कि इसके लकड़ काफी मजबूत हो और यहां से गहरे बल्ले होते हैं नाली निकाल दी जाती है उन्हें दोस्तों जान कम होती है इन बैटों में बहुत अच्छे स्टॉप है खेलने के बाद धेरे धेरे यह बैट और खुलते जाएंगे तो दोस्तों कैसे लेगे आपको यह सिए लेडिशन लेदर बैट्स कमेंट्स बॉक में कमेंट जोड़ करके बताएगा और यह नहीं हमारे चैनल आरके स्पोर्ट्स आसीज को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज वह चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक्यू फ्रे